नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज हम बात करने वाले हैं कि इस Rear Bumper को कैसे वापस इंस्टॉल किया जाता है। एक्चुअल में एक सब्सक्राइबर हैं, उनकी रिक्वेस्ट आई थी कि सर ये Bumper नहीं चढ़ रहा है, तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो पीछे में बल्ब लगा है ना आपका Bumper में जो नंबर प्लेट वाला है, इसको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने का तरीका बिल्कुल सिंपल है सर, आपको इसको फिक्स करना है अपनी जगह पे और उसके बाद में इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है और आपका बल्ब हो गया फिक्स, होल्डर फिक्स हो गया आपका। उसके बाद में आपको Bumper को अपनी जगह प्लेस कर देना है और जो सेंटर में लॉक देख रहे हैं, इन लॉक्स को इंसर्ट करना है। सबसे पहला काम तो ये करना है। उसके बाद में जो साइड में ये पैनल पे जो लॉक है ना फेंडर के ऊपर में, इन लॉक्स को खाली एक मतलब अपनी जगह पे रख देना है, इनको प्रेस नहीं करना है, इनको खाली प्लेस कर देना है। प्लेस करने के बाद में दूसरी साइड आ जाइए, दूसरी साइड में फेंडर में ये लॉक है, इसको इंसर्ट करने के बाद में जो दूसरी साइड में जो लॉक्स लगे हैं, यहाँ पे मेन लॉक हैं जो, इनको भी खाली प्लेस कर देना है, इनको प्रेस नहीं करना है, नहीं तो आपकी Bumper की एडजस्टमेंट नहीं हो पाएगी। यही आपके साथ में प्रॉब्लम भी हो रही है, ठीक है सर। तो अभी आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो इसको प्रेस कर दो अच्छे से। जब हमारे दोनों साइड में प्लेस हो चुके हैं उसको अच्छे से प्रेस कर दो। दूसरी साइड में भी आपको सेम काम करना है, इसको जोर से थप्पड़ मार के एकदम अंदर में घुसा देना है, प्रेस कर देना है एकदम अलाइन करके, राइट। तो इसके बाद में अपना मतलब मेन काम तो हो चुका है। बाद में आपके Bumper के सेंटर में एक ही बोल्ट दिया गया है, इस बोल्ट को आपको टाइट कर लेना है। तो सर मैं आपको बता दूं, अगर आपको खोलने का प्रोसीजर नहीं पता है तो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, Bumper खोलने की भी ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो आपको ये जो दोनों बोल्ट हैं दस नंबर के, इन दोनों बोल्ट्स को अपनी जगह में टाइट कर देना है अच्छे से, ज़्यादा टाइट नहीं करना है, नहीं तो प्लास्टिक है फट जाएगी, राइट। और नीचे में दो बोल्ट लग रखे हैं अपने दस नंबर के, उन दोनों बोल्ट को टाइट कर देना है और आपका Bumper ऑलमोस्ट इंस्टॉल हो चुका है। अभी मेन काम हमारा ये बचा है कि जो साइड में स्क्रू लगे हैं ये आपके टाइट होंगे या तो प्लास के साथ में, या फिर आपको चाहिए ये वाली स्टार एलन की। तो स्टार एलन की खोलने के लिए तो यार बहुत ज़रूरी है, तो स्टार एलन के साथ में इसको दोनों को स्क्रू को दोनों साइड वालों को टाइट कर दीजिए। टाइट करने के बाद में आपका मामला जो है ऑलमोस्ट फिक्स हो चुका है। अब ये जो ट्रिम के ऊपर में लॉक्स लगे हैं, इन लॉक्स को आपको इंसर्ट कर देना। मैं दूसरी साइड में दिखाता हूँ, ये बड़े प्यार से इंसर्ट हो जाते हैं, आपको धक्का मुक्की करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो ये वाला साइड तो अपना कंप्लीट हो गया, दूसरी साइड में आपको दिखाता हूँ, देखना है कितने प्यार से इंसर्ट करूँगा। देखो एकदम बस मतलब खाली फंसाया, फंसाने के बाद में थोड़ा सा प्रेस कर दो, प्यार से ये लॉक्स अपने अपनी जगह पे फिक्स हो जाते हैं। तो ये लॉक्स अपने फिक्स हो चुके हैं और लॉक्स फिक्स करने के बाद में अपने को क्या करना है, जो मड फ्लैप है, मड फ्लैप का हमने स्क्रू निकाला था, उस स्क्रू को पेचकस की मदद से इसको टाइट कर देना है वापस। तो ये दोनों स्क्रू अच्छे से टाइट कर देने हैं। मड फ्लैप जो है ना, इनकी बहुत शिकायत आती है यार कि मतलब ये टूट जाते हैं, तो इनको नाइसली टाइट कर देना। और क्या होता है क्या, वाइब्रेशन के साथ में ये खुल भी जाते हैं। तो आपको फिर क्या करना है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है और साथ में यहाँ पे प्लास्टिक के लॉक्स लगे होंगे, इन लॉक को भी लगा देना है वापस। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।